असलाम लेकूं मैं यूट्यूब फैमिली कैसे आप मैं उम्मीद किरती हूँ आप सभी हैरियर से होंगे और आप सभी जानते हैं मैं हूँ सोब्या तो इसे नाब आज की स्पेशल वीडियो है एक स्पेशल मेरी सिस्टर के लिए तो जनाब आप थमने से और टाइटल से देखी चुके होंगे मैंने स्पेशल वीडियो बनाई है दुआ के लिए और जैसा कि आप सभी जानते हैं मैंने स्पेशल वीडियो बनाना छोड़ दिये पहले मैंने ही स्पेशल वीडियो बनाना खुद ही शुरू की थी और मेरे सब्सक्राइबर को भी काफी है तक अच्छा लगा था लेकिन उसके बाद मैंने स्ट्रॉप कर दी थी तो आज मैंने काफी ज्यादा लोंग टाइम के बाद खुद अपनी मर्जी से नहीं तो मैं किसी के फोर्स करने पर बनाती हूँ तो ये वीडियो मैंने अपनी मर्जी से बनाई है दुआ के लिए तो हर इंसान की पर्सनल लाइफ होती है कुछ पर्सनल इशूज होते हैं मैं उनको ज्यादा डिसकस तो नहीं करूँगे लेकिन जस्ट मेरा आज की वीडियो बनाने का और ये अर्चंट वीडियो बनाने का ये मकसद था अभी मैंने सोचा मुझे क्या करना चाहिए दुआ के लिए क्योंकि छेरे पे सिर्फ एक मस्कुराहट मिला सकूँ तो मैंने अभी सोच लिया कि मैं फोरण से कर्चंट वीडियो बनाती हूँ तो जना मैंने अभी इससे वर्क करना स्टार्ट कर दिया तो मैंने यही सोचा कि शायद मेरी वीडियो बनाने से में के चेरे पे एक मस्कुराहट आये चोटी सी और शायद उनका दिल और दिमाग थोड़ी दित के लिए बहर जाए वो हुश हो जाए तो मैं ज्यादा उनकी प्रॉब्लम को डिसकस नहीं करूँगी लेकिन आप सबसे एक वेस्ट है आप सबसे मैं एक अपील करूँगी कि प्लीज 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 उनके लिए दुआगो हो जाएं और उनके लिए प्लीज बहुत सारी दुआएं करें आप अपने दुआ के लिए बहुत अच्छा करें बहतर लेकर उनको बहतरीन दें और मेरी आप सब से रिक्वेस्ट है कि प्लीज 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 उनके लिए बहुत सारी दुआई किजीएगा और किसी ने भी निरास नहीं होना किया आपने दूआ के लिए special वीडियो बना दी हमने बोला था आपने Batry कोशिश करें कि मेरा इस वीडियो को बनाने का क्या मक्सद है और आज तक मैंने इतनी long वीडियो किसी एक के लिए नहीं बनाई ये मेरी प्लेलिस्ट आप चेक कर ले वन नेम डिपीस तो उन में आपको ये फर्स्ट वीडियो होगी जो सबसे ज्यादा लोंग है और सबसे ज्यादा इन में डिपीस एड़ की गई हैं सिर्फ उनके लिए तांकि उनकी जो भी कुल प्रॉब्लम है वो उनको थोड़ी के लि भूल जाएं ठीक है तो मेरे चैनल से लहां दोने लहां मुझे ऐसी बेहने मिली हैं ऐसी दोस्ते मिली हैं जिनको मैं चाहती को वह हमेशा मेरे साथ रहें और हमारा एक तालूप कभी भी न ढूटे तो इंशाला इंशाला आला थाला हम सब को ऐसे ही बेहनों की तरह रखे और हम सब एक दूसरे के साथ एक अच्छे तालब के साथ रहें और मैं बता नहीं सकती कि मुझे इनकी तरफ से कितना अच्छा रिस्पोंस मिला और हमेशा बहुत अच्छा रिस्पोंस इनों ने मुझे दिया और इससे बैस्ट कोई सब्सक्राइबर अपने यूट्यूबर के लिए नहीं करता जो मेरे सब्सक्राइबर मेरे लिए कर जाते है और ये बहुत बड़ा सच्छा है ऐसा नहीं कि मैं बस बोल रही हूँ मैंने ये बात ये अपनी आँखों से देखी है और ये मेरा एक्सपिरियंस है चैनल पे कि ऐससे सब्सक्राइबर के सी को नहीं मिलती है और ये बात मैं अपनी फैमली से भी करती हूँ अपने फ्रेंड्स से भी करती हूँ कि माशाला से मेरे चैनल पे सबसे बेस्ट चीज़ है मेरी ओडियंस तो मेरी तमाम audience बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा response एती है लेकिन कुछ लोग बहुत special हैं जो कि काफी देर से मेरे साथ है जैसा कि दुआ है और बाकी भी बहुत सारी मैं अब one by one सब का नाम नहीं ले सकती लेकिन सब को पता है कि मैं किस किस की बात कर रहे हैं और कौन मेरे साथ कब से जुढ़ा है तो बस मैंने कोशिश की है कि Allah उनकी मुशकी असान करें और मैं सबसे दीआ करवा सकूँ मेरा मेरा में मकसद इस फीडियो को बनाने का यह है कि मैं आप सबसे एक द्वा की अपील करूँ आप सब द्वा कीजिए कि आला ताला उनके लिए बहुत सारी खुशिया लाए बहुत सारी खुशिया लाए और इंशाला ताला दूसरों के हक पे हम जो द्वा करते हैं आला ताला उसको बहुत करीब से सुनता है और वो खुद ही ज़्यादा तोच्जा से सुनते हैं तो आला ताला हम सब की द्वा को कबूल करें और जहां 40 आमीन बोली जाएं वहां पर द्वा जरूर कबूल होती है तो सब की हक्वें में द्वा करूँगी कि आला ताला मेरी जितने भी सबस्क्राइबर हैं और हर मुश्किल को असान करें तो खास तो पे दूआ के लिए भी मैं दूआ को हूँ और आप सबसे भी खास दूआ के लिए बोलूँगी प्लीज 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 और कुमेंट सेक्शन में आपने जस्ट आमीन बोलना है कि अला ताला उनकी मुश्किल को उनकी परिशानी को असान करें और आई होप मेरी इस वीडियो से उनके चेरे पर एक मस्कुराहट होगी और इस जासा के मेरा इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद था तो आई होप मेरी उनको अपनी वीडियो अच्छी लगी होगी और आप सब की दुआ करने का और वीडियो को देखने का बहुत ही ज्यादा शुक्रिया अपना ख्यार रखेगा लाफिर